अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो फाइनली 2024 का जो पहला सा पहला वीक है वो ख़त्म हो चुका है। एक बहुत ही रोलर कोस्टर वीक था। सबसे ज़्यादा दिक्कत जो है वो dollar index ने पैदा की ट्रेडिंग के अंदर हमारी। गोल्ड के जो थे हमारे तीन स्टॉप लॉस लगे पूरे हफ्ते में। उसके बाद चौथा एक हमारा सिग्नल इनिशिएट हुआ फ्राइडे को, जिसमें ऑलमोस्ट सारा लॉस कवर हो गया। तीन सिग्नलों का लॉस ऑलमोस्ट सिर्फ दो डॉलर का जो बारह डॉलर का लॉस हुआ था हमें तीन सिग्नल्स में, तकरीबन दस डॉलर का एक टारगेट हमारा फ्राइडे को हुआ। It was a very tough week, but silver का और गोल्ड का प्रॉफिट लगा के we manage to close in break even, मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस में। बहुत ही टफ वीक था। स्पेशली dollar index जो था बहुत ज़्यादा फेक ब्रेकआउट दे रहा था। फेक ब्रेकआउट देने के बावजूद जो डेटा आया, नॉन फार्म पेरोल नंबर्स का जो डेटा आया वो बहुत ही ज़बरदस्त डेटा आया था, जिसकी वजह से गोल्ड प्राइसेस ने एक नी जर्क रिएक्शन तो दिखाया, लेकिन नीचे सस्टेन नहीं किया। नीचे सस्टेन नहीं किया और वापस से ऊपर भागा गोल्ड प्राइसेस और हाई बना दिए थे गोल्ड ने। बहुत ज़्यादा रोलर कोस्टर था। अब इतना ज़बरदस्त डेटा जो आया है नॉन फार्म पेरोल नंबर्स का, उससे तो अब यही लगता है कि जो मार्च में रेट कट की उम्मीद मार्केट लगाए बैठी थी, अब वो ना करे तो ज़्यादा बेहतर है। अब पहले जो दिसंबर, यानी कि अगर हम दिसंबर में माने तो ऐसा चांसेस था कि सत्तर से अस्सी प्रतिशत लोगों का मानना था या फिर मार्केट को उम्मीद थी कि पहला रेट कट मार्च में ही हो जाएगा। बट जिस तरीके से रेजिलिएंट मार्केट है, जिस तरीके से इतना ज़बरदस्त डेटा आ रहे हैं, उससे अब ये मानना थोड़ा सा, अब ये हो सकता है कि पहला रेट कट शायद मई के अंदर हो, ना कि मार्च के अंदर। मार्च का जो अब रेट कट है वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ही है। अब एक और मेजर डेटा जो है वो सीपीआई यानी कि इन्फ्लेशन का डेटा जो है अगले हफ्ते है मेरे ख्याल से। अभी हम चार्ट्स पे जाएंगे तो देख लेंगे क्या है कि नहीं है। अगर इन्फ्लेशन बढ़ के आ गई तो फिर रेट कट भूल ही जाइए मई तक। अब फेडरल रिजर्व चेयरमैन ने कहा तो था कि आ, सारे मेंबर्स डिस्कस कर रहे हैं कि तीन रेट कट हो जाएं या दो रेट कट हो जाएं 2024 में, बट जिस तरीके से इकोनॉमी इतनी रेजिलिएंट है कि सरप्राइज कर रही है सबको, हर बार जॉब्स नंबर जो है बढ़ के आ रहे हैं, हर बार अनएम्प्लॉयमेंट रेट कम ही रह रहा है। अभी किस वजह से हो रहा है ये तो स्टडी होने की बात है, बट यस काफ़ी सरप्राइजिंग नंबर्स आ रहे हैं। हर बार जो है नॉन फार्म पेरोल नंबर्स और अनएम्प्लॉयमेंट रेट सरप्राइज कर रहे हैं। अब ये देखना है कि कितना वीक कितना महीना सरप्राइज रहते हैं। अब जनवरी का तो निपट गया नॉन फार्म पेरोल नंबर्स, फरवरी का बाकी है।
बट अभी भी इस महीने काफ़ी ज़्यादा मेजर डेटा है। अगले हफ्ते I am sure के इन्फ्लेशन के नंबर्स तो हैं ही, मैं अभी देख रहा था इन्फ्लेशन के नंबर डिसाइड करेंगे कि मार्च में क्या होगा, बट मार्च आने में अभी बहुत टाइम है, उसके बीच पूरे 60 दिन के आसपास हैं, 50-60 दिन के आसपास है, बहुत सारा डेटा भी आएगा, तो वो कंक्लूड करेंगे हम जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, वो हम उस पर अपना अजम्पशन या फिर अपना एनालिसिस करते ही जाएंगे। बट आप एक बात ध्यान रखिएगा, 2024 की शुरुआत काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी के साथ हुई है और जिस तरीके से dollar index ping pong खेल रहा है उससे बहुत ज़्यादा संभल के रहने की ज़रूरत है। Make sure you have a very strict stop loss. Stop loss के साथ साथ मेक श्योर आपका जो टारगेट्स हैं वो आपके स्टॉप लॉस से बड़े हैं, तभी आप ऐसी मार्केट में जो है सस्टेन कर पाओगे। बिकॉज कभी-कभी क्या होता है कि अगर तीन डॉलर का स्टॉप लॉस है और तीन डॉलर का टारगेट है, दो तीन स्टॉप लॉस भी लगते हैं तो फिर लॉस कवर करने में बहुत टाइम लग जाता है। अगर आपका स्टॉप लॉस तीन डॉलर का है, टारगेट दस डॉलर का है, तो आपके दो तीन स्टॉप लॉस भी लगेंगे तो आप पैनिक नहीं होगे, आपको पता रहेगा कि एक सिग्नल ही आएगा तो सारा लॉस कवर हो जाएगा। सो प्लीज़ ध्यान रखिएगा, बहुत पिंग पोंग वाला मार्केट है, बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट है, तो मेक श्योर आपके पास वेरी स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस है। बाकी चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Market Commentary और paid signals की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उनसे बात कर सकते हैं। ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए। चलिए चलते हैं चार्ट्स पे और देखते हैं अगले हफ्ते क्या-क्या मेजर एक्शन हो सकता है।
तो ये है गोल्ड का चार्ट। दो दिन से आप देखोगे, दो दिन से गोल्ड प्राइसेस जो हैं वो डोजी बनाने की कोशिश कर रहे हैं और जो है क्लैरिटी नहीं है गोल्ड प्राइसेस के अंदर के मार्केट नीचे जाएगी कि मार्केट ऊपर जाएगा। अभी भी जो है गोल्ड प्राइसेस डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि गोल्ड प्राइसेस को 2100 की तरफ जाना है कि 2000 डॉलर की तरफ जाना है। यही कन्फ्यूजन जो है वो traders को बहुत भारी पड़ रहा है। ये जो कन्फ्यूजन है, अगर आप in fact non farm payroll numbers के आसपास के चार्ट देखोगे तो आपको और ज़्यादा कन्फ्यूजन दिखाई देगा। यह है मेजर कैंडल जो एनएफपी के डेटा के बाद बनी थी, यह है वो कैंडल। 2024 तक चला गया था गोल्ड, 2042 के आसपास काम कर रहा था और उसके बाद जो है वापस से 2042 की तरफ गोल्ड प्राइसेस गए। लोज बनाने के दो घंटे बाद ही गोल्ड प्राइसेस ने हाई बना दिया था। तो ये एक बहुत बुरी स्थिति गोल्ड प्राइसेस ने करी। का, कल काफ़ी लोग काफ़ी लोगों को लगा कि डेटा नेगेटिव आया है तो गोल्ड प्राइसेस नीचे ही जाएंगे। इसलिए मैं हमेशा लिख देता हूँ और इसलिए हमेशा मैं कहता भी हूँ, डेटा सिर्फ रेफरेंस के लिए होता है, ट्रेडिंग के लिए नहीं होता है। जो लोग डेटा को ट्रेडिंग करके काम करते हैं वो लोग काफ़ी बुरा फंस जाते हैं और कल फंसाने वाला ही दिन था गोल्ड प्राइसेस के लिए। अगर आप नहीं फंसे होगे तो that is very good, but ध्यान रखिएगा डेटा हमेशा रेफरेंस के लिए होता है, ट्रेडिंग के लिए लेवल्स होते हैं। अगर आप लेवल्स फॉलो करोगे तो बेटर रहेगा रादर देन डेटा। अभी डेटा की बात चल ही चुकी है तो देख लेते हैं, अगले हफ्ते के डेटा देख लेते हैं, क्योंकि अगले हफ्ते भी मेजर डेटा है। मंडे सीपीआई डेटा है, आई थिंक स्विट्ज़रलैंड का, I am sure this is Switzerland. उसके बाद जो है एक एफओएमसी मेंबर की स्पीच है शाम को साढ़े दस बजे, रात को साढ़े दस बजे, ध्यान रखिएगा। उसके बाद उसके बाद है जापान के सीपीआई नंबर सुबह पाँच बजे, तब तो हम सो रहे होंगे तो हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, जो भी होगा होना हो जाएगा इसके साथ। उसके बाद है अगेन एफ एफ एफओएमसी मेंबर की एक स्पीच है, ध्यान रखिएगा काफ़ी एफओएमसी मेंबर जो हैं वो कह रहे हैं कि रेट कट करेंगे, काफ़ी एफओएमसी मेंबर कह रहे हैं कि रेट हाइक भी हो सकता है, तो इनमें ध्यान दीजिएगा, कुछ भी ऊपर नीचे बोलेंगे तो मार्केट काफ़ी वायलेंटली रिएक्ट कर सकती है। ऑस्ट्रेलिया की सीपीआई, उसके बाद बैंक ऑफ इंग्लैंड के गवर्नर की स्पीच है, क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री है अगर आप क्रूड ऑयल में काम करते हो वेडनेसडे। उसके बाद थर्सडे होगा data, CPI, core CPI, monthly को सीपीआई, कोर सीपीआई और ईयरली सीपीआई। सात बजे आएगा शाम को डेटा, और हम कोशिश करेंगे कि लाइव स्ट्रीम कर लूँ उस दिन, तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके रखा है, लाइव स्ट्रीम का अपडेट आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा तो आप भी ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स हैं। फ्राइडे चाइना की सीपीआई है और जीडीपी नंबर्स हैं ब्रिटेन के, और फ्राइडे कोर पीपीआई है मंथली और पीपीआई है मंथली। ध्यान रखिएगा ये इन्फ्लेशन की जो डेटा है वो इंपॉर्टेंट है। पहला 2024 का, इससे हमें इंडिकेशन होगा कि फेडरल रिजर्व क्या करने वाला है। पूरा का पूरा मार्केट फेडरल रिजर्व को ही अभी वेट कर रहा है कि क्या होगा। बाकी इंट्राडे में फेडरल रिजर्व के जो मूव्स हैं वो थोड़े कम रहते हैं, तो इंट्राडे में ट्रेडिंग करते हैं आप तो मेक श्योर आपके पास स्टॉप लॉस ज़रूर है। अभी 2045 डॉलर के आसपास की है जो क्लोजिंग हुई है। बाकी गोल्ड का रेजिस्टेंस इस हफ्ते का क्या है, सपोर्ट क्या है, देखते हैं। सपोर्ट है गोल्ड प्राइसेस का 1965 डॉलर का। 1965 will act as support once market breach and close below 1965, then expect 1900। 1965 के नीचे अगर गोल्ड क्लोजिंग दे देता है तो फिर 1900 की उम्मीद की जा सकती है। रेजिस्टेंस है आज का, मेरा मतलब है इस हफ्ते का रेजिस्टेंस है इस हफ्ते का 2105। Closing above that may result in gold prices to test a new life time high. इसके ऊपर जाके अगर क्लोज देता है तो नया लाइफ टाइम हाई की उम्मीद आप कर सकते हैं। ट्रेंड गोल्ड का पॉजिटिव ही है, गोल्ड के ट्रेंड में कोई चेंज नहीं हुआ है फिलहाल। चेंज जब होगा जब हमारे वीकली सपोर्ट के नीचे की क्लोजिंग गोल्ड देना शुरू करेगा। फिलहाल उसने नहीं दी है, उसने नहीं दी है तो हमने कुछ चेंज भी नहीं किया है। अब आ जाते हैं सिल्वर की तरफ। सिल्वर में भी अच्छे एक्शंस हुए। सिल्वर का जो ये शुरुआत हुई थी मंडे, मंडे ये है, मंडे तेईस तीस के आसपास से शुरुआत हुई थी, तेईस पैंतीस तक गया था, तेईस दस के लोज हैं। जिस तरीके से गोल्ड में वॉयलेंट मूव्स आए हैं, सिल्वर में इतने वॉयलेंट मूव्स नहीं आए हैं। सिल्वर थोड़ा स्टेबलाइज होने की कोशिश कर रही है। एक छोटा सा जो सिल्वर का दुखड़ा है, सिल्वर का जो एक दुखड़ा है वो यहाँ पे आके ख़त्म होना चाहिए इस कैंडल के आसपास। अगर इस कैंडल के ऊपर क्लोजिंग दे देती है तो सिल्वर वापस से पॉजिटिव जोन में आ जाएगी। ये बस 20-30 सेंट ही ऊपर है, तो इसलिए मैं इसको अभी सपोर्ट या रेजिस्टेंस में मेंशन नहीं करूँगा, बट मैं आपको ओरली बता रहा हूँ कि ये एक मेजर रेजिस्टेंस है सिल्वर के लिए, तेईस पचास के आसपास। तेईस पचास के ऊपर की closing might result in trend change. अभी फ़िलहाल जो है सपोर्ट और रेजिस्टेंस सिल्वर का क्या है मेन वाला वो देख लेते हैं, बट तेईस पचास को और पचपन को ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो। बाइंग सेल तो वहाँ से नहीं कर सकते हैं, बट एक जो है इंडिकेशन ज़रूर है कि सिल्वर अब राइप हो चुकी है। सपोर्ट है बाईस डॉलर का, रेजिस्टेंस है चौबीस बीस का। ट्रेंड इसका फ्लैट है, बट जैसे कि मैंने बताया तेईस पचास के ऊपर फ्लैट नहीं रहेगा, पॉजिटिव जोन में आ सकता है। ध्यान रखिएगा ये कोई बाई या सेल सिग्नल नहीं है, that is analysis. Buy sell signal मैं अपने व्हाट्सएप पे देता हूँ, व्हाट्सएप पे सिग्नल आते हैं, व्हाट्सएप पे Market Commentary भी आती है। कैसे ले सकते हैं आप, मेरी टीम के साथ व्हाट्सएप पे बात कर सकते हैं, नंबर डिस्क्रिप्शन में है। यह है क्रूड ऑयल और ये हम ईयरली चार्ट पे आ गए। हमने ओके, हमसे एक गलती हो गई। वीकली एनालिसिस, अभी हमने जो सिल्वर की बात करी, हमने बोला कि हमने असेस कर लिया आवरली चार्ट देख के कि सिल्वर में वॉयलेंट मूव नहीं हुए, और हम खुद भूल गए कि हमने तो चालीस सेंट के आसपास का प्रॉफिट किया था उसके अंदर। चौबीस डॉलर के आसपास जो है, चौबीस डॉलर के आसपास जाने के बाद बाईस सत्तर के लोज बनाए हैं। तो सिल्वर भी काफ़ी वॉयलेंट था, गलती से मिस्टेक हो गई। डबल टॉप बनाया था उसने, ये भी हम भूल गए। डबल टॉप जो बना था वो कल बना था, आ, कल कह रहा हूँ, इस हफ्ते ही बना था।
ये डबल टॉप जो है लास्ट वीक बना था, माफ़ कीजिएगा। नेक लाइन इस हफ्ते हमारी ब्रीच हुई यहाँ पे। ये थोड़ी सी एक एनालिसिस में गड़बड़ हो गई। सिल्वर का वापस से शुरू करते हैं। सिल्वर का जो डबल टॉप था वो पिछले हफ्ते बन चुका था, नेक लाइन जो है वो इस हफ्ते ब्रीच हुई और अभी जो है सपोर्ट उसका सेम ही रहेगा, रेजिस्टेंस भी सेम ही रहेगा। रेजिस्टेंस सपोर्ट में कोई चेंज नहीं है बिकॉज रेजिस्टेंस सपोर्ट मैं अपने दूसरे चार्ट से दे रहा हूँ जो मेरी दूसरी स्क्रीन पे चल रहा है। बस एक ये वाला डबल टॉप और जो नेक लाइन ब्रीच हुई थी उसके लिए थोड़ा सा गड़बड़ हो गई। अब आते हैं क्रूड ऑयल पे। क्रूड ऑयल का ये है चार्ट, पाँच दिन, तीन दिन, एक दो तीन चार दिन की ट्रेडिंग हुई है। बहत्तर डॉलर पे शुरुआत हुई थी, सिक्सटी नाइन थर्टी के आसपास के लोज बने थे और लोज बने थे वेडनेसडे को। उसके बाद ज़बरदस्त तकरीबन highest point of the week आप कहें क्लोजिंग दी है तो गलत नहीं होगा, क्योंकि highest point of the week सिर्फ चौहत्तर डॉलर के आसपास ही है। पब्लिक को लग रहा होगा कि डॉन जो है पॉजिटिव जोन में आ गया, बट डॉन अभी भी नेगेटिव जोन में ही है। डॉन का सपोर्ट है सिक्सटी एट डॉलर का, डॉन का रेजिस्टेंस है अस्सी डॉलर पचास सेंट का। अस्सी डॉलर पचास सेंट के ऊपर जाके अगर क्लोजिंग दे देता है तो फिर एक अच्छी पॉजिटिव जोन में नज़र आ सकते हैं हम क्रूड ऑयल प्राइसेस को। Otherwise trend will remain weak, तो इसका ध्यान रखिएगा। बाकी paid signals की जानकारी और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में है। लाइव डेटा और ब्रेकिंग न्यूज़ का अपडेट टेलीग्राम और Twitter पे भी देता हूँ मैं, तो मेक श्योर आपने मुझे दोनों जगह फॉलो किया है। टेलीग्राम पे मेरे नाम से काफ़ी फेक चैनल्स भी हैं, तो प्लीज़ संभाल के ज्वाइन कीजिएगा। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अब मिलेंगे मंडे के वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।